नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कन्या लग्न की। देखिए, कन्या लग्न वालों के लिए ये जो मार्च का महीना है वो किस तरह की स्थितियाँ लेकर आ रहा है और कैसे हमें हमारे पूरे ही महीने को प्लान करना है, ये मैं आज आपको पूर्ण रूप से बताऊंगी। देखिए, कन्या लग्न और लग्न का जो स्वामी होता है वो होता है बुध। ये जो बुध है वो एक तरह से छः तारीख तक यानी कि 6 मार्च तक आपके पंचम भाव में रहेगा। उसके बाद वो 6 मार्च से लेकर 24 मार्च तक कुंभ राशि में यानी कि आपके छठे घर के अंदर गुरु के साथ और सूर्य के साथ भ्रमण करेगा और उसके बाद वो 24 तारीख के बाद मीन राशि में चला जाएगा। तो ये तीनों ही घर की एक यात्रा है गुरु की, ये बुध की। और ये बुध जो है वो आपके लग्न का स्वामी है जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब देखिए, कोई भी नई शुरुआत करना हो, कोई भी नया प्रोजेक्ट के लिए आप जा रहे हैं या कोई नई जॉब के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तो देखिए लग्नेश मुख्य रूप से आपके छठे घर के अंदर भ्रमण करेगा गुरु के साथ। तो ये एक तरह से इंसान के लिए एक तरह से कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन हो जाती है। ये बुध की परिस्थिति ऐसी है कि वो एक दुविधा में रहता है। कभी-कभी जो जिस तरह से आपको परिणाम एक्सपेक्टेड है तो उस तरह के परिणाम इस महीने आपको जल्दी प्राप्त नहीं हो पाएंगे। तो मैं एक ही चीज़ आपसे कहूँगी कि जब भी लग्नेश छठे घर के अंदर जाएगा तो चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करने की आपकी क्षमता आपको रखनी पड़ेगी, तो ही आप अपनी परिस्थिति को बेहतर बना पाएंगे। देखिए, धन की स्थिति अच्छी है, आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ भी है। आप जिस स्थिति में हैं अगर वहीं पर इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं तो बहुत सारी संभावनाएं हैं आपके लिए। मगर कोई भी नई चीज़ को अगर स्वीकार करना चाहते हैं, कोई नई जॉब के लिए कोशिश करते हैं या कोई स्थान परिवर्तन की बात करते हैं, तो अगर उस चीज़ को अभी रोक लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। प्लस अगर कोई नए जॉब के लिए आप कोशिश भी कर रहे हैं या नए बिजनेस के लिए कोशिश कर रहे हैं तो थोड़ा सा अभी संघर्षमय समय रहेगा और थोड़ी सी मानसिक तनाव की स्थिति आप खुद महसूस कर पाएंगे। सेकंड हाउस की बात करते हैं। द्वितीय भाव का स्वामी जो है वो होता है आपके लिए शुक्र, जो पंचम भाव में है और शनि और मंगल के साथ। जब भी शनि मंगल के बीच में अब शुक्र आया है, शुक्र एक सौम्य प्लेनेट है और सेकंड हाउस हमारे धनागमन और धन का जो होता है, जिसके अंदर अपनी की सेविंग्स होती है, आपकी फैमिली मैटर्स के बारे में आपको पता लगाया जा सकता है, स्पीच के बारे में। तो को, कोई भी आप कार्य ऐसा करते हैं कि जहाँ पर वाणी का उपयोग कर कर आपको कुछ प्रेजेंटेशन देना है या आप एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है और वहाँ से काफ़ी संभावनाएं खड़ी हो सकती है। मगर मैं एक ही चीज़ ज़रूर कहूँगी कि फैमिली मैटर के अंदर बच्चों के साथ या उन ऐसी एक परिस्थिति क्रिएट हो सकती है कि जहाँ पर आपके मानसिक तनाव और संघर्ष की स्थिति हो, तो हो सके तो अपनी स्पीच को थोड़ा सा कंट्रोल करके रखिएगा, क्योंकि अभी बहुत लड़े लड़ाई झगड़े की ऐसी कोई स्थिति क्रिएट होती है तो उससे खुद को दूर रखेंगे, उतना आप शांति से रह भी पाएंगे और अपनी प्रगति कर पाएंगे। सेविंग्स की बात करते हैं तो एक गुरु की जो दृष्टि आपके सेकंड हाउस पर पड़ती है और साथ में बुध की दृष्टि भी ट्वेल्थ हाउस पर पड़ती है, तो ये एक ऐसी स्थिति क्रिएट होती है जो एक्सपेंसेस तो है मगर साथ साथ आपकी सेविंग्स को भी एक सही दिशा प्राप्त करवाती है। और शनि की भी एक दृष्टि आपके सेकंड हाउस को दृष्टि कर रही है, तो उसके कारण क्या होता है कि सेविंग्स के अंदर आपके बढ़ोतरी भी होगी और आपको एक वेल प्लान्ड अप्रोच के साथ आप आगे बढ़ पाएंगे। मगर मैंने जो पॉइंट्स बताए हैं उसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। थर्ड हाउस की बात करते हैं। तृतीय भाव में केतु है और केतु का अब टाइमिंग बहुत कम है, एक डेढ़ महीने के बाद केतु यहाँ से निकल जाएगा। तो तृतीय भाव में कोई भी परिवर्तन अगर आप करना चाहते हैं, कोई नई टेक्नोलॉजी से जुड़ना चाहते हैं, तो देखिए इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। आप जहाँ हैं वहाँ स्थिर होकर अभी कार्य करें तो वो ज़्यादा एडवाइजेबल रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि देखिए मैंने देखा है कि जब जब इस तरह की स्थिति होती है जहाँ पर लग्न का स्वामी थोड़ा वीक पड़ जाता है, तो हम कोई भी इनिशिएटिव लेते हैं, हमारे में ऊर्जा है, ये कर्म में आपके मजबूती लेकर आएगा, आप काम बहुत अच्छा करेंगे, एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो गेन करना चाहिए वो एक्सपेक्टेड रिजल्ट में थोड़ी सी कमी रहेगी, तो उसके कारण आप मानसिक थोड़ा तनाव महसूस भी कर सकते हैं। मगर मैं यही कहूँगी कि, कि ये महीने बहुत ज़्यादा अगर बदलाव न किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है, और जहाँ पर भी है वहाँ पर अपने कार्य को कैसे मजबूत बनाया जाए उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाए तो अच्छा है। बाकी ये केतु जो है आपके भाई बहनों के साथ भी आपके कुछ ऐसे संबंध हैं जो मानसिक तनाव की स्थिति क्रिएट हो सकती है, तो उसमें भी आप थोड़ी शांति बनाए रखिएगा, क्योंकि मंगल आपका जो है वो तृतीय भाव का स्वामी है और वो शनि और शुक्र के साथ जिस स्थिति के अंदर है उसमें बहुत शांति बनाए रखिए तो ही रिलेशंस को अच्छे से मेंटेन कर पाएंगे, क्योंकि ये एक इंसान को रिबेलियस बनाता है। रिबेलियस मतलब कि चीज़ों में बदलाव लाने के लिए वो सबके अगेंस्ट हो जाता है, तो थोड़ा सा इसके अंदर आपको थोड़ा वेल प्लान्ड होकर चलना पड़ेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी एकदम से कोई बड़ा बदलाव किसी के बहकावे में आके किया जाए तो वो थोड़ा सा आपको नुकसान दे सकता है। चतुर्थ भाव की बात करते हैं। चतुर्थ भाव का स्वामी गुरु होता है, जो आपके छठे घर में है, सिक्स्थ हाउस में है, बुध के साथ, लग्नेश के साथ है। तो देखिए, प्रॉपर्टी को लेकर आप बहुत बड़ा कोई ऐसा डिसीजन है जो इस महीने लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा संभल के लेना चाहिए आपको। इसका एक रीज़न है, इसके लिए बहुत बड़ा लोन अगर आप करते हैं तो लोन की परिस्थितियों में आपको लोन बहुत आसानी से प्राप्त हो जाएगा, उसको लेकर कोई बड़ी टेंशन वाली कोई बात नहीं है। मगर ये मैं ज़रूर कहूँगी कि जो मंगल है वो शनि और शुक्र के साथ है, तो ऐसी स्थिति में हमेशा कभी भी कोई इन्वेस्टमेंट अगर हम करते हैं तो उसको एक अनुभव के बेस पर लेना बहुत ज़रूरी है। चार जन की एडवाइस लेकर काम करना, एकदम से बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट कर देना और वो भी लोन लेकर, कभी-कभी इंसान ऐसे डिसीजंस ले लेता है जहाँ पर बहुत बड़ा डिसीजन और बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट वो करता है, तो उसको थोड़ा सा एडवाइस लेकर करना चाहिए, क्योंकि किसी के अट्रैक्शन में आकर बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स ऐसे होते हैं कि जो हम आकर्षित हो जाते हैं और फिर बाद में आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। तो थोड़ा सा उसमें सोच समझ के आगे बढ़िएगा। बाकी ऐसे देखा जाए तो आपके लिए अगर आप बैंकिंग सेक्टर के अंदर काम करते हैं या कोई भी प्रकार का प्रॉपर्टी का डीलिंग का काम करते हैं, कमीशन से संबंधित कोई भी काम करते हैं, कंसल्टिंग रिलेटेड कोई कार्य करते हैं आप, तो ये सभी सेक्टर्स के अंदर आपको बहुत अच्छा है, आपके अंदर इम्प्रूवमेंट होगा। जो स्थिति में है वहाँ पर अगर स्थिर होकर बहुत अच्छा काम करते हैं तो वहाँ पर तो प्रोग्रेस है ही है, क्योंकि गुरु की एक दृष्टि आपके टेंथ हाउस को देखती है, तो दसवां घर काफ़ी अच्छे से कहते हैं ना एक सिक्योर्ड है। तो आप जहाँ पर हैं वहीं पर इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, बहुत बड़ा बदलाव अभी ना किया जाए तो अच्छा है। अब बात करते हैं पंचम भाव की। देखिए, पांचवें घर में शुक्र, मंगल और शनि, ये तीनों की एक युति बनती है। तो ये जो युति है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है आईटी सेक्टर वालों के लिए, जो स्टूडेंट आईटी के लिए जाना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं, और इवन यहाँ पर रहकर भी आईटी के स्टूडेंट या टेक्निकल लाइन में मैकेनिक मैकेनिकल जो इंजीनियरिंग होता है, उसके अलावा जो एक तरह से फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स होता है, साथ साथ में मेडिकल संबंधित भी कोई भी कोर्सेज जो रिसर्च से रिलेटेड होते हैं, फार्मेसी का कोई ऐसा कोर्स है, इस तरह के बहुत से कोर्सेज हैं जो टेक्निकल और मेडिकल से रिलेटेड होते हैं, तो वो सारे ही स्टूडेंट्स के लिए परिस्थिति बहुत अच्छी है।
तो इसमें काफ़ी अच्छा आपको आगे प्रोग्रेस मिल सकता है और ये समय आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त करवाएगा। आपको सिर्फ एक ही है कि करियर के अंदर आपको भटकाव से बचना है। भटकाव इन द सेंस कि शुक्र मंगल की युति पांचवें घर में होने के कारण आ, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स को स्टडीज़ के बाहर कुछ ऐसे अट्रैक्शंस हो सकते हैं जिससे वो स्टडीज़ में डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अगर कोई लव मैटर भी है तो उसमें बहुत स्थिरता के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, क्योंकि कुछ डिस्प्यूटेड स्थिति बनती है। शनि मंगल एक साथ है और शुक्र उसके साथ है, तो कभी-कभी ये एक अट्रैक्शन से बना हुआ रिलेशन कभी-कभी ऐसी स्थिति में लड़ाई झगड़े की स्थिति क्रिएट होती है और काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। मगर अगर आप स्थिर होकर शांत मन से कार्य करेंगे तो कोई डरने वाली बात नहीं है, मगर सामने वाले को समझ के फिर ही उसको नेक्स्ट लेवल पर आप अपने रिलेशंस को लेकर जा सकते हैं। मगर इस महीने थोड़ा संभल के रहना चाहिए, पांचवें घर में इस तरह की स्थिति है इस वजह से। अगर संतान सुख की बात करते हैं तो संतान की प्राप्ति अगर आप करना चाहते हैं तो इस महीने आपको अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा जैसे ट्रैवलिंग करना आपके लिए अभी अच्छा नहीं है। पंचम भाव से एक चीज़ और होती है कि पांचवें घर से ये देखा ज़रूर जाता है कि संतानों के साथ कभी-कभी आपके लड़ाई झगड़े हो सकते हैं रिलेटेड टू their expenses, उनके खर्चों को लेकर आप थोड़े परेशान हो सकते हैं, उनके कुछ गलत डिसीजन से आप परेशान हो सकते हैं, तो अभी थोड़ा शांति बनाए रखिएगा। सिक्स्थ हाउस की बात करते हैं, गुरु बुध की युति और सूर्य भी आपके पंद्रह तारीख तक छठे घर में रहेगा, उसके बाद सूर्य आपके सप्तम भाव में चला जाएगा। तो ये युति विदेश के कार्यों में काफ़ी सपोर्ट करती है, मगर ये छठे घर के अंदर जब गुरु बुध की युति होती है तो व्यक्ति को थायराइड की प्रॉब्लम होती है, प्लस स्टमक रिलेटेड कोई भी इशू है तो उसको लाइटली नहीं लेना है, क्योंकि आपका लग्न का स्वामी और आपका सप्तमेश भी गुरु है, तो चतुर्थेश और सप्तमेश दोनों ही गुरु बनकर बुध के साथ जो लग्न का स्वामी है सूर्य भी उसके साथ युति बनाता है, तो स्वास्थ्य को बहुत ध्यान रखना है। बोन्स, हड्डियों से कनेक्टेड कोई भी प्रॉब्लम है, इवन हार्ट रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, तो ये चीज़ों को लाइटली नहीं लेना। थायराइड जनित चीज़ें हैं, प्लस स्टमक के अंदर भी कोई भी लाइक लेडीज़ के अंदर जो पीसीओडी होता है, पीसीओएस होता है, तो इस तरह की जो हार्मोनल इम्बैलेंस की प्रॉब्लम्स होती हैं, तो ये स्थिति इन चीज़ों में काफ़ी बढ़ोतरी करती है। तो ऐसी चीज़ें अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उसको लाइटली नहीं लेना है आपको, और उसका जो भी आपको प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट करवाना चाहिए वो कराना चाहिए आपको।
और ये चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी कि लोन्स की बात करते हैं तो ऋण तो है, मगर ऋण इतना ही लिया जाए जितना आप कंफर्टेबल हो। कभी-कभी किसी के बहकावे में आके लिया हुआ लोन आपको काफ़ी स्ट्रेस दे देता है और बुध और गुरु की युति इंसान को काफ़ी स्ट्रेसफुल सिचुएशन देती है, क्योंकि अकारणीय चिंताएं, मन में बहुत सारी दुविधाएं पैदा हो जाती हैं। तो ये गुरु और बुध की युति के कारण इंसान बहुत कुछ कर सकता है, उसके अंदर क्षमताएं बहुत ज़्यादा होती है, मगर वो बहुत से विचारों के अंदर भ्रमण करता है। तो उसको थोड़ा सा आपको शांति बनाए रखना पड़ेगा अभी इस टाइम के अंदर। बाकी ऐसे कोई डरने वाली बात नहीं है। सेवेंथ हाउस की बात करते हैं। सप्तम भाव का अधिपति खुद ट्वेल्थ हाउस में है। सूर्य पंद्रह तारीख के बाद आपके सातवें घर में आकर आपके लग्न को काफ़ी अच्छे से एक प्रकाश दे रहा है। तो उससे क्या है कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस थोड़ा सा पंद्रह तारीख के बाद बूस्टअप होगा। बिजनेस के अंदर भी काफ़ी अच्छा आप कर पाएंगे और सेवेंथ हाउस नए बिजनेसेस के अंदर भी आपको विदेश से संबंधित कुछ नए ऑफर्स आपके पास आ सकते हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो सूर्य पंद्रह तारीख के बाद आपको बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहा है। इवन गवर्नमेंट जो जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी स्थिति है। इवन गवर्नमेंट से कनेक्टेड कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जो कॉन्ट्रैक्चुअल वर्क के अंदर कोई कार्य करता है तो उनके लिए भी बहुत अच्छी स्थिति बनती है। गृहस्थ जीवन में थोड़ा सा अगर उतार चढ़ाव होता है तो उसको शांति बनाए रखिएगा, ज़्यादा रिएक्टिव होना आपके लिए अच्छा नहीं है। और कोई भी कोर्ट से कोर्ट से कनेक्टेड कोई अगर गृहस्थ जीवन के अंदर कोई लड़ाई झगड़े ऐसे चल रहे हैं और कोर्ट मैटर है आपका कोई भी प्रकार का, तो उसको लेकर आप थोड़ी सी आपको स्ट्रेस हो सकता है, क्योंकि पंद्रह तारीख के बाद आपका ट्वेल्थ हाउस का अधिपति आपके सेवेंथ हाउस में है, तो तब आपको थोड़ा सा रिएक्टिव नहीं होना ज़्यादा, शांति बनाए रखिएगा क्योंकि उसमें आपका नुकसान हो सकता है। अष्टम भाव की की बात करते हैं। अष्टमेश जो है मंगल होकर पंचम भाव में, तो मेडिकल रिसर्च के लिए बहुत अच्छा है। आपको विदेश जाना चाहते हैं, परिस्थितियां बहुत सपोर्टिव है, आप उसके लिए कोशिश कर सकते हैं और आपको सफलता ज़रूर प्राप्त होगी। अष्टम भाव का जो अधिपति है शनि और मंगल के साथ और शुक्र की एक युति पंचम भाव में, तो वो एक तरह से एजुकेशन के अंदर आपको काफ़ी अच्छे लेवल का रिसर्च देती है और उसमें आपको काफ़ी अच्छी सफलताएं भी देती है, क्योंकि मंगल खुद एक दृष्टि से आपके अष्टम भाव को देख रहा है, तो आप काफ़ी डेप्थ तक उसका रिसर्च भी कर पाएंगे। नवम भाव का अधिपति शुक्र होकर आपके पांचवें घर में और आ, राहु वहां पर ऑलरेडी नवम भाव में स्थित है, तो देखिए आध्यात्मिकता में थोड़ी सी कमी आ सकती है। कमी इस वजह से कह रही हूँ कि शुक्र जो है उसका घर है, वहां राहु बैठा है और शुक्र मंगल की युति बनती है। हाँ, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन या कुछ ऐसा मास्टर्स की डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं तो Fashion technology, fashion designing, fashion संबंधित कोई भी ऐसा कोर्स है, कॉस्मेटिक्स से संबंधित कोई कोर्स है, उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं, तो उसमें आपको काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस प्राप्त हो सकता है। मगर एक तरह से अभी बहुत ज़्यादा यात्राएं करना आपके लिए मानसिक तनाव की स्थिति क्रिएट कर सकता है। नवम भाव की बात अब हो चुकी है, आप दशम भाव की बात करते हैं। दशमेश आपका छठे घर के अंदर है, तो देखिए गुरु के साथ है, जो एक तरह से देखा जाए तो अभी कार्यस्थल के अंदर आप मैनेजमेंट की क्षमता आपकी बहुत अच्छी रहेगी, मगर कार्यस्थल में अभी बहुत ज़्यादा रिएक्शंस या बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के लड़ाई झगड़े, डिस्प्यूट्स या कोई भी ऐसी कलीग्स के साथ भी आप जो स्थिति है उसमें काफ़ी शांति बनाए रखिएगा। इसका एक रीज़न यही है कि हमारा जो दशम भाव का स्वामी भी बुध बनता है, जो अभी सिक्स्थ हाउस में है, जो डिस्प्यूट्स अकारणीय चिंताएं देता है। तो अभी गुरु की एक दृष्टि आपको काफ़ी प्रोग्रेस की तरफ आगे लेकर जा रही है। आपके काम को अगर कोई व्यक्ति के कारण डिस्टर्बेंस झेलना पड़े तो वो स्थिति को आप अवॉइड कीजिए। कोई भी ऐसे इंटरेक्शंस होते हैं, डिस्प्यूट्स होते हैं, तो उससे आपको दूर रहना है। गुरु आपको काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस दे रहा है और आपको काफ़ी इसमें आप एक्सपेक्ट कर सकते, आपकी एक इनकम जो एक स्टेबिलिटी होती है वो जुपिटर आपको पूर्ण रूप से प्राप्त करवा रहा है, क्योंकि इस गुरु की दृष्टि आपके सेकंड हाउस पर भी है, जो आपके सेविंग्स को, आपकी इनकम को एक स्टेबिलिटी दे रहा है, आपके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट कर रहा है। प्लस आप जहाँ पर हैं वहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी स्थिरता दे रहा है। तो बस आपको शांति बनाए रखना है। और इस महीने क्या है कि एक्सपेक्टेशंस से ज़्यादा बहुत ओवर एक्सपेक्ट मत कीजिएगा। जो प्राप्त हो रहा है उतना तो आपको प्राप्त होना ही है, मगर उसमें अभी बहुत ज़्यादा आप उम्मीद नहीं लगा सकते, क्योंकि लग्न का स्वामी थोड़ा सा वीक पोजीशन में जा रहा है। आपके स्वास्थ्य को आपको अवॉइड नहीं करना, स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा जागृत रहिएगा। अब बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की। देखिए, एक मंगल, शनि और शुक्र की एक दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस पे यानी कि ग्यारहवें भाव पर पड़ती है। तो मंगल जो है ये नीचस्थ दृष्टि है, तो कभी-कभी जो लाभ की प्राप्ति आप चाहते हैं कि मुझे इतना लाभ प्राप्त हो जाए तो वो ना हो पाए, तो उसको लेकर थोड़ा सा आप चिंतित रह सकते हैं। पर ये एक टेम्पररी फेस है। इस महीने थोड़ा सा आप एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो आप जनरेट करना चाहते हैं वो कहीं ना कहीं ना हो पाए तो चिंता मत कीजिएगा। अभी थोड़ा सा समय ऐसा है कि आपकी मेहनत जितना तो आपको प्राप्त ज़रूर होगा, मगर मंगल की ये दृष्टि आपको कभी-कभी कुछ चीज़ों में आपको, आपको महसूस होगा कि आपने जितना किया उतना आपको नहीं मिल पा रहा है, मगर ये बहुत टेंशन वाली स्थिति नहीं है। थोड़ा सा शांति बनाए रखिएगा। काफ़ी मेहनत का जो रिजल्ट होता है वो आगे बहुत अच्छा जनरेट होगा।
अब ट्वेल्थ हाउस की बात करते हैं। बारहवें घर के ऊपर मंगल की एक दृष्टि पड़ती है, गुरु की भी दृष्टि पड़ रही है। तो और सूर्य खुद अपने घर को पंद्रह दिन तक देखेगा, उसके बाद ये दो दृष्टियां भी है तो विदेश का घर काफ़ी एक्टिवेट होता है। विदेश का इंपोर्ट एक्सपोर्ट, इवन स्टूडेंट्स बाहर जाना चाहते हैं, कोई भी अच्छा रिसर्च के लिए बाहर जाना चाहते हैं, तो विदेश संबंधित अगर आपने फाइल किया हुआ है तो ये पूरा ही महीना आपको काफ़ी सपोर्टिव है। शुरू के पंद्रह दिन और भी अच्छा आपको सपोर्ट कर रहा है, तो उसको लेकर आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उसमें पूर्ण सफलता आपको प्राप्त होगी। आई होप कि ये कन्या लग्न की जो स्थिति है, मैंने उसका पूरा ही आपको डिस्क्रिप्शन दे दिया है और आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पूरे ही महीने को अच्छे से प्लान कीजिएगा। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com, आप उस पर मेल कर सकते हैं। मैं आपको पूरी ही जानकारी प्रदान करूंगी कि आपको मुझसे कैसे कंसल्टेशन लिया जाए और कैसे कांटेक्ट किया जाए। देखिए, पूरे ही स्थिति को देखकर उसके बाद अपने पूरे ही महीने को प्लान कीजिएगा और बहुत प्रगति कीजिएगा और हमेशा खुश रहिएगा। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।